नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का मेरे YouTube channel online knowledge world में। आज झारखंड के पर्व त्यौहार के आठवां टॉपिक लेके आया हूँ, आठवां पार्ट्स। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप जिन जिन लोगों ने ये डायरेक्ट आठवें पार्ट्स में एंट्री मारी है, बाकी सात पार्ट्स देख लें, पूरा ए टू जेड सारे फेस्टिवल्स, पर्व त्यौहार सारे कवर हो जाएंगे विथ ट्रिक्स। चलिए, इसमें तो कोई ट्रिक्स नहीं है, बट समझा दूंगा मैं सब कुछ। ये मुस्लिम फेस्टिवल, मुस्लिम और इससे सिर्फ इस फेस्टिवल नहीं, इससे जुड़े हुए जितने भी स्टैटिक क्वेश्चन है सारे चीज़ मैं बताऊंगा, ठीक है। भारत में सबसे बड़ी आबादी हिंदुओं की है, आपको पता सबसे ज़्यादा बड़ी आबादी हिंदुओं की है। ये भी याद है, ये भी पूछेगा कि क्रोनोलॉ-, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में बताइए किसकी कितनी आबादी है। सबसे ज़्यादा आबादी हिंदुओं की है, हिंदू हैं 67.83%, ठीक है। उसके बाद मुस्लिम की आबादी है, ये है 14.53%। ये तो सबको याद है कि सबसे ज़्यादा हिंदू, उसके बाद मुस्लिम, बट इसके बाद वाला कन्फ्यूजन होता है। इसके बाद सब बोलेंगे कि सिख होंगे या ईसाई होंगे, ईसाई है इसके बाद, ईसाई की आबादी है 4.30, ठीक है। सिख की, इसके बाद सिख की आबादी है, सिख है 0.05%। सिख के बाद जैन है, यहाँ कन्फ्यूजन हो जाएगा, जैन की आबादी बौद्ध से ज़्यादा है, इंडिया में बौद्ध ज़्यादा है, जैन कम है, लेकिन झारखंड में जैन ज़्यादा है, जैन 0.05% है, बौद्ध उसके बाद है 0.03%। अन्य जो अन्य धर्म मानते हैं उसको 12.84 आबादी है, ठीक है। तो ये याद रखिए, हिंदू मुस्लिम तो आप जानते ही हैं कि ये पहला होगा ये दूसरा होगा, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। उसके बाद देखिए ईसाई, इंडिया में सिख ज़्यादा है लेकिन झारखंड में ईसाई ज़्यादा है। उसके बाद सिख की संख्या है, उसके बाद जैन है। देखिए बौद्ध, इंडिया में बौद्ध ऊपर है, जैन नीचे है, लेकिन झारखंड में जैन ज़्यादा है क्योंकि इसकी सबसे पवित्र भूमि जो है पारसनाथ, इन लोगों का सबसे बड़ा टूरिस्ट प्लेस पारसनाथ झारखंड में, उस एरिया में बहुत ज़्यादा है ये। उसके बाद बौद्ध, उस ठीक है। एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, जैन धर्म और बौद्ध धर्म का सेंटर पॉइंट कहाँ था? जब जैन और धर्म, जैन और बौद्ध धर्म फैल रहा था इंडिया में, उसका सेंटर पॉइंट था, दोनों का सेंटर था, केंद्र जिसे कहते हैं धनबाद था। ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, दोनों का, जैन और ये का। और देखिए मुस्लिम आबादी का सबसे बड़ा जिला पूछेगा, सबसे ज़्यादा आबादी कहाँ है? That is Giridih, ठीक है। गिरिडीह में मुस्लिमों की आबादी सबसे ज़्यादा है। क्लियर? ये कुछ क्वेश्चन है जो रेगुलर पूछे जाते हैं, वो मैं बता दिया आपको। अब मुस्लिम फेस्टिवल से को समझने के लिए ये समझना, कुछ कैलेंडर को समझना पड़ेगा। मुस्लिम लोग इस कैलेंडर से गवर्न होते हैं, हिजरी, हिजरी संवत। हिंदू लोग विक्रम कैलेंडर से गवर्न होते हैं, विक्रम कैलेंडर, जिसका पहला महीना चैत होता है, आखिरी महीना फाल्गुन होता है। ये है हिंदू का कैलेंडर, जिसे विक्रम कैलेंडर कहते हैं। और भारत का नेशनल कैलेंडर क्या है? भारत का नेशनल कैलेंडर जो है शक कैलेंडर है, शक संवत। संवत मतलब कंफ्यूज मत होइए, कैलेंडर को ही संवत कहते हैं। और जो इंग्लिश का चलता है, जो हम लोग इंग्लिश 1 मार्च 2 मार्च, जिसमें पहला जनवरी और आखिरी दिसंबर होता है, वो क्या है? That is Gregorian calendar, Gregorian calendar, Gregorian calendar. अब मैं कैलेंडर के बारे में या संवत बोल लीजिए, जो बोल सकते हैं। अब देखिए कि हिजरी संवत जो इन लोगों को, मुस्लिम लोग इसको फॉलो करते हैं, इसके जो महीने हैं वो फ्लेक्सिबल है। हमारा जैसा फिक्स है ना, जनवरी में ही, माघ महीने में ही माघ आएगा, फाल्गुन में भी फाल्गुन आएगा, इन लोगों का फ्लेक्सिबल है। चलिए, तो मैं ये, ये 12 महीने के नाम है। पहला महीना होता है मुहर्रम उल हराम और आखिरी महीना होता है जिल हिजा, ये इसकी आखिरी महीना है। बाकी क्रोनोलॉजिकली आप याद कर सकते हो या मत करो, मगर जानना जरूरी है। तो हिजरी कैलेंडर कब बना? हिजरी कैलेंडर बनने के पीछे एक घटना थी। इन लोगों को इस्लाम के जो रसूल है मोहम्मद साहब, वो 24 सितंबर 622 ईस्वी को मक्का में, मक्का से मदीना गए। ठीक है, ये यात्रा हुई। जिस दिन ये यात्रा हुई उस 24 सितंबर 622 ईस्वी थे। ठीक है, उसी दिन को हिजरी कहा जाता है। हिज्र, हिज्र बहुत पवित्र वर्ड है इस्लाम में। हिज्र, हिज्र मतलब क्या हुआ अगर पूछा जाए तो मोहम्मद साहब मक्का से मदीना गए, उसको हिज्र कहते हैं। उसी दिन से हिजरी कैलेंडर, ये कैलेंडर शुरू हुआ। क्लियर? और एक भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि जन्म कब कहाँ हुआ है मोहम्मद साहब का? मक्का, और मक्का से मदीना गए। इनकी शहादत कहाँ पे हुई? That is Medina. Mohammad साहब का जन्म मक्का में हुआ और मृत्यु उनकी मदीना में हुई। ठीक है, तो ये हिजरी कैलेंडर के बारे में बता दिया। अब विक्रम कैलेंडर जो हिंदू लोग जिससे गवर्न होते हैं, ये कैलेंडर कब बना? ये चंद्रगुप्त विक्रमादित्य को जानते होंगे, गुप्त शासक चंद्रगुप्त विक्रमादित्य। ठीक है, यह विक्रमादित्य ने शक, शक आए थे इंडिया में अटैक करने के लिए। शक इंडिया में आए थे, शक क्या थे? खाना बदोश थे। ठीक है, खाना बदोश जनजातियां थे जो जिसके पास लाखों जानवर होते थे, भैंस, बैल, बकरे, तो उसके इतने होते थे, उसको चारागाह की तलाश में कि उसके गाय भैंस को चराना है, उस चारागाह के तलाश, तलाश में शक, शक जो है, शक शक लोग जो है वो इंडिया में आए थे, और जब आए तो यहाँ के राजाओं ने उसे चरागाह नहीं देने से मना कर दिया। तो इसी क्रम में यहाँ के राजाओं, और वो बहुत सारे ये मतलब बहुत पावरफुल थे, बहुत संख्या में थे उन लोग। सबसे बड़ी चीज़ जिसके परिवार नहीं होते हैं वो बहुत ताकतवर होते हैं, वो नंगा कहीं भी हो सकता है। तो इन लोग परिवार का सिस्टम नहीं था इन लोगों में। मेन बात ये, शक लोगों में परिवार सिस्टम ही नहीं था। अगर आपके बच्चे को कोई पकड़ के मार दे तो आप वहीं तो टूट जाओगे, इसके बच्चे ही नहीं है, बच्चे हैं तो उसी तरह जिसका क्या परिवार नहीं है, बच्चे हैं लेकिन परिवार नहीं है। परिवार बोले तो वो लोग मिलजुल के परिवार, पारिवारिक सिस्टम नहीं था, तो इसका मतलब ये ताकतवर था। तो वहाँ के छोटे छोटे राजाओं को बहुत हरा हराते गया, लेकिन एक मजबूत राजा था गुप्त वंश का, उस समय उसका नाम सिर्फ चंद्रगुप्त था, नॉट विक्रमादित्य, ठीक है। तो चंद्रगुप्त ने क्या किया, जितने भी शक इंडिया में आए पूरे फैले हुए सबको खदेड़ के इंडिया से बाहर कर दिया। उस खदेड़ के बाहर करने की खुशी में तीन इतनी बड़ी खुशी हुई कि चंद्रगुप्त ने अपना उपाधि धारण कर लिया विक्रमादित्य उसी दिन, क्योंकि शकों के मारने के उपलक्ष्य में उन्होंने विक्रमादित्य उपाधि धारण की। एक क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन, उसी दिन से विक्रम कैलेंडर चालू हो गया, विक्रम कैलेंडर चालू हो गया, ठीक है। और क्या हुआ, चांदी के सिक्के चलवाए उसी खुशी में, शकों पे विजय के खुशी में चांदी के सिक्के। तो आप समझ गए विक्रमादित्य, जितने भी राजाओं ने विक्रमादित्य टाइटल उस दौरान हासिल किए थे, एडॉप्ट किए थे, सब ने शकों को भगाने के कारण विक्रमादित्य, विक्रमादित्य मतलब ही शक को भगाने वाला, ठीक है। इससे हिंदू गवर्न होते हैं। और शक संवत, ये शक संवत हमारा नेशनल कैलेंडर है, जो हम 1950 में हमारी संविधान बनी, लेकिन ये हमने उन्नीस सौ सत्तावन में एडॉप्ट किया, ठीक है। शक संवत का 22 जुलाई या 21 जुलाई, 22 या 21 ये चैत, पहला महीना चैत होता है ना, 22 या 21 चैत ही 1 जनवरी होता है, ठीक है। या तो ये होगा लीप ईयर होगा तो 21 जनवरी है, अदरवाइज 22 जनवरी, ठीक है। तो ये शक संवत कब बना, जब कनिष्क, कनिष्क राजा, कनिष्क राजा बना। जिस दिन कनिष्क एक बहुत महान शासक थे कुषाण डायनेस्टी का, उस जिस दिन राजा बना उसी खुशी में उसने शक कैलेंडर जारी किया। वही शक कैलेंडर इंडिया का नेशनल कैलेंडर है। कैसे याद रखेंगे, देखिए ये शक कैलेंडर किसने बनाया, तो ये कनिष्क को ही उठा लीजिए, कनिष्क हो गया ना, कनिष्क, इसको इस तरह भी लिख सकते हो, कनिष्क वही है। शक संवत किसने बनाया, कनिष्क ने बनाया। और जो ये क्रिश्चियनों का चलता है ग्रेगोरियन कैलेंडर, ये तो पता है किस दिन से शुरुआत हुई ग्रेगोरियन कैलेंडर का, ईसा मसीह के, ईसा मसीह के बाद, ईसा मसीह के जिस दिन शहादत हुई उसके पहले को बीसी कहा जाता है, उसके बाद को एडी कहा जाता है। और शक संवत स्टार्ट करने का ये था 78 एडी, ठीक है। और विक्रम सम कैलेंडर जो शुरू हुआ था 58 बीसी, क्लियर। तो ये कैलेंडर का मैं सारा ये बता दिया आपको। ये कैलेंडर से बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए अब इनके फेस्टिवल पे सीधे रुख करते हैं। देखिए इनका पहला फेस्टिवल जो है, महीने के पहला, जो साल के पहला फेस्टिवल इन लोगों के मुहर्रम मन-, मनाए जाते हैं, ठीक है। मुहर्रम, मुहर्रम के, के कहानी पूछा जाता है, मुहर्रम के क्यों मनाया जाता है। तो मुहर्रम जो इनके रसूल थे मोहम्मद साहब की बेटी थी फातिमा और इनके दामाद थे अली, हजरत अली। इन दोनों के पुत्र हुसैन, हुसैन, हुसैन को करबला के मैदान, करबला के मैदान में मार दिया गया कुछ लोगों के द्वारा। तो उस शहादत के, उसी को शोक मनाने के लिए मुहर्रम फेस्टिवल मनाया जाता है। कब? पहला महीना मुहर्रम उल हराम के, मुहर्रम उल हराम के महीने में, ठीक है। ये करबला पूछता है कि करबला अभी प्रेजेंटली किस देश में है। देखिए मक्का मदीना दोनों मैंने बताया, that is from Saudi Arabia, but Karbala belongs to Iraq, Iraq, ठीक है। इराक का पुराना ही नाम है मेसोपोटामिया, ठीक है। उसी दिन को ये, इससे पहले अली, अली को पहले ही मार दिया गया था, उसके बाद उसके बेटे को हुसैन को मारा गया, ठीक है। तो हुसैन के, हुसैन के शहादत में मुहर्रम मनाया जाता है, क्लियर। कब? मुहर्रम उल हराम, और इसके पहला फेस्टिवल यही है मुहर्रम उल हराम, जो पहला फेस्टिवल पहले महीने में मनाया जाता है। दूसरा है मिलाद उल नबी। मिलाद उल नबी और बारह वफात एक दूसरे से कनेक्टेड है, देख लीजिए। पहले मैं मिलाद उल नबी में क्या हुआ, मोहम्मद साहब का, मोहम्मद साहब का जन्म हुआ, ठीक है, जन्म की खुशी में। अब गौर कीजिए कि इसका जन्म कब हुआ है, महीने के बारहवें, ट्वेल्थ डे को, ठीक है, जो महीने के बारह, बारहवें ट्वेल्थ डे को। ये कब इसका, देखिए तीसरा महीना जो है रबी उल अव्वल के ट्वेल्थ डे पे मोहम्मद साहब का जन्म हुआ है। मक-, बता दिया था म-, मक्का में इनकी शहादत हुई थी मदीना में, ठीक है। दूसरी इसकी क्वेश्चन, ये कब जन्म लिए थे ये भी पूछा जाता है, that is 570 ईस्वी में, ईसा पूर्व नहीं है, ईस्वी, ईसा पूर्व के बाद की कहानी है ये, ठीक है। उसके बाद बारह वफात, बारह वफात, देखो बारह का मतलब अरबी भाषा में बारह ही होता है, ठीक है। वफात मतलब होता है मृत्यु, तो ये बारहवें दिन में इसकी मृत्यु हुई। कब? वही रबी उल अव्वल, इसी के बारह तारीख को ही इसकी शहादत हुई। तो शहादत बोले तो जैसे हम लोगों हिंदू में, बुद्ध में निर्वाण प्राप्त करना कहते हैं, हिंदू में अंतर्धाम होना कहते हैं, सिख लोग ज्योति ज्योत होना कहते हैं, उसी तरह इस्लाम में इसे शहादत कहा जाता है, ठीक है।
तो रबी उल अव्वल के ट्वेल्थ में इसकी जन्म भी हुई थी, रबी उल अव्वल के ट्वेल्थ में इनकी मृत्यु भी हुई थी, ठीक है। इसलिए बारह वफात फेस्टिवल कब मनाया जाता है? बारह तारीख, बारहवां दिन रबी उल अव्वल के। और क्यों? शहादत में, मोहम्मद साहब के शहादत में। क्लियर? मोहम्मद साहब का शहादत हुए थे, मोहम्मद साहब का शहादत बारह तारीख रबी उल अल, रबी उल अव्वल के बारह तारीख और 632 में इनकी शहादत हुई थी। क्लियर? इसके बाद देखिए ईद उल फितर। ईद उल फितर का क्या है, क्या कुछ तो वजह होगा, बैकग्राउंड कुछ होगा। ईद उल फितर के दिन नाजिल हुए, नाजिल मतलब ज्ञान प्राप्ति। बुद्ध ने भी ज्ञान प्राप्त किया, जैन ने भी ज्ञान प्राप्त किया, गुरु नानक जी ने भी ज्ञान प्राप्त किया। उसी तरह इन्होंने ज्ञान प्राप्त किया ईद उल फितर के दिन। उस, उस ईद उल फितर के दिन एक इनके जो ईश्वर है उसके एक दूत गैब्रियल नाम था, वो हेरा गुफा में ये तपस्या कर रहे थे मोहम्मद साहब। तो वहाँ पे गैब्रियल नाम के उन देवदूत आए और उसे मतलब कुरान को संप्रेषित किए। संप्रेषित बोले तो सुनाए, कुरान को लिख के नहीं दिए, सुना सुनाए। वही कुरान इनका धर्म ग्रंथ बना, ठीक है। तो कौन आए थे देवदूत पूछा जाता है, दैट इज गैब्रियल. कहाँ पे आए थे? हेरा गुफा में। गुफा का नाम है हेरा गुफा, that is also in Saudi Arabia, ठीक है। तो ये, ये किस महीने में मनाया जाता है भाई? That is Eid ul Fitr सवाल के पहले महीने में, सवाल दसवां महीना जो है ना, उसके पहला दिन में ही ईद उल फितर मनाया जाता है। उससे पहले एक रमज़ान बोल के वर्ड है। ये रमज़ान किस महीने में रखा जाता है? दैट इज़ सवाल से एक, सॉरी, सवाल से जस्ट ये रमज़ान उल मुबारक तीस दिन का होता है, ठीक है। ये तीस दिन में रमज़ान रखा जाता है, जिसमें अन्न जल ग्रहण नहीं करते हैं, सूर्य ढलने के बाद ही इन लोग अन्न जल ग्रहण करते हैं। दैट पीरियड को कहते हैं रमज़ान। ये तीस दिन का पीरियड होता है, जो एक आखिरी ये महीना का एक तारीख से तीस तारीख तक रमज़ान का पीरियड कहलाता है। तो रमज़ान का पीरियड क्या है? दैट इज़ रमज़ान उल मुबारक मंथ, ठीक है। और ईद कब है? जब तीस दिन ख़त्म हो जाता है, सवाल का पहला दिन, सवाल जो महीना शुरू होता है इसका पहला दिन ईद मना, ईद उल फितर मनाया जाता है, ठीक है। ईद ए रमज़ान भी इसे कहा जाता है। क्लियर? अब देखिए बकरीद, ईद उल अजहा, ठीक है। ये बकरीद को देख लीजिए, ये मैं बताया था मुहर्रम जो है ये मनाया जाता है कब? मुहर्रम उल हराम फर्स्ट मंथ में, और जिल हिज आखिरी है इसकी फेस्टिवल, दैट इज़ बकरीद, जिल हिजा, ठीक है। जिल हिजा में मनाया जाता है बकरीद, बकरीद में क्या हुआ, इनके ईश्वर जो है उनका आदेश आया कि तुम्हारी सबसे प्यारी चीज़ को <coughs> तुम्हारी प्यारी चीज़ को मुझे समर्पित कर दो। तो किनको आया? हजरत इब्राहिम को, हजरत इब्राहिम को। तो हजरत इब्राहिम ने इधर उधर देखा तो इनको कि इसका दुनिया में सबसे प्यारा कौन है, तो इसका शिष्य, इसका चेला जो था इस्माइल, इस्माइल को इन्होंने समर्पण कर दिया, बोले तो काट दिया, कुर्बान, उसी को काटना, उसी दिन से उसे कुर्बानी कहा जाने लगा। तो इसमें चलिए कि मतलब इसलिए क्वेश्चन बनता है, इसलिए इसको मैं लॉजिक बना जोड़ देता हूँ। इस्माइल तो फिर क्या बोलता है, इनके इस, इस, ईश्वर अल्लाह खुश हुए तो इस्माइल को पुनर्जीवित कर दिया, और जहाँ पे इस्माइल के लाश गिरे हुए थे वहाँ पे एक बकरा मिला, बकरे के लाश मिले, बकरा। तो इस बकरा से आपको याद रहेगा कि पहला खलीफा मुस्लिम के कौन थे। खलीफा बोले तो इसके उत्तराधिकारी मोहम्मद साहब के उत्तराधिकारी को, उसके उत्तराधिकारी को, क्योंकि उसको खलीफा कहा गया, ठीक है। तो पहला खलीफा कौन बना, इस बकरा से याद रखिएगा, पहला खलीफा बना अलू सरू, अबू बकर, उनका अबू बकरा नाम था उनका, ठीक है। पहला खलीफा कौन था? अलू अबू बकर, कोई अबू बक्र भी उच्चारण होता है, अबू बक्र, ठीक है। क्लियर हो गया आपका यहाँ तक। अब चलिए जो मुस्लिम रिलीजन से कुछ क्वेश्चंस बनते हैं उस क्वेश्चंस के बारे में मैं बता देता हूँ। देखिए इनका जीवन चरित्र, मोहम्मद साहब छः सौ, मोहम्मद साहब का जीवन चरित्र 570 में उसकी जन्म हुई थी और 632 में मृत्यु हुई थी। तो ये इसकी जीवनी किसने लिखा है, जीवनी, इनकी जो जीवन चरित्र लिखा है इब्न इशाक नाम का कोई विद्वान होगा या उस समय के कॉन्टेम्प्रेरी जो भी होंगे वो बनेंगे। एक और चीज़ बता देता हूँ कि ये जो आपने देखा इंडिया से जब कोई मुस्लिम नमाज़ पढ़ते हैं तो उसकी मुंह पश्चिम की तरफ होती है, तो जो जिधर मुंह होता है उसको किबला बोलते हैं। किबला, इंडिया से किबला किधर है? पश्चिम की तरफ है। किबला बोले तो मतलब क्यों करते हैं, पश्चिम की तरफ मक्का पहुँचता है। इधर के आदमी का किबला क्या होगा, अगर इधर है ये मक्का की तरह मुंह करके नमाज पढ़ते हैं तो उस वर्ड को किबला बोलते हैं, मतलब डायरेक्शन को किबला। यहाँ से हमारे, जैसे हमारे इंडिया से किबला किधर है, दैट इज़ वेस्टर्न, वेस्ट. तो ठीक है, तो दोस्तों मुसलमान इस्लाम से रिलेटेड, इस्लाम से रिलेटेड और कोई क्वेश्चन बनता है क्या? वो खलीफा कहा गया उसको। चलिए अब जो भी हो जाएगा मैं स्पेशल एक मुस्लिम रिलीजन के ऊपर भी एक वीडियो बनाऊंगा, जो बाकी बच गए वो सब सारे कवर कर दूंगा। अभी ये फेस्टिवल सारे याद कीजिए आप लोग, और अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने दोस्तों तक पहुंचाइए, बेल बटन ज़रूर दबाइए। धन्यवाद।